Thor versus Scarlet Witch अगर इन दोनों के बीच में बैटल हुई तो जीतेगा कौन? वैसे हाँ ये वीडियो स्पेशली डेडिकेटेड है जिन्होंने मुझे ये वीडियो बनाने के लिए रिक्वेस्ट किया। तो हाँ ये वीडियो स्पेशली आपके लिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो थॉर जो कि गॉड ऑफ़ थंडर है, जिसने हेला को कड़ी टक्कर दी थी और और थैनोस के पास पाँच इन्फिनिटी स्टोन्स होने के बावजूद भी एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में उसने थॉर को सॉरी थैनोस को अच्छी टक्कर दी थी। वहीं पे भाई Scarlet Witch Avengers end game वाले थैनोस पे पूरी भारी पड़ गई थी। और इतना ही नहीं भाई इल्लुमिनाटी को उसने चुटकियों में हरा दिया था। और नो डाउट दोनों के बीच में बैटल होगी तो बैटल बहुत ही एपिक होगी। चलिए एक थियरी के बारे में बात करते हैं जहाँ पे हमें वांडा विजन और मल्टीवर्स ऑफ़ मैडनेस में स्कारलेट विच उनके मैजिकल एबिलिटीज को यूज़ करते हुए दिखे, जिसमें दिखाया गया था कि वो कैसे अपने माइंड को रियलिटी से ऑल्टर कर सकती है। और इतना ही नहीं स्कारलेट विच ने वेस्ट व्यू के शहर को मैनिपुलेट भी किया था और उसने खुद के दो बच्चे भी बनाए थे अपने मैजिकल स्पेल्स को यूज़ करके। और इतना ही नहीं भाई, उसने अर्थ 838 वाली वांडा को भी अपने कब्जे में कर लिया था। और इतना ही नहीं, कैप्टन मार्वल का फोटोन ब्लास्ट भी कुछ नहीं है स्कारलेट विच के रेड बीम के सामने। और बात करें हमारे गॉड ऑफ़ थंडर की तो भाई थॉर 1500 साल पुराना देवता है, जिसके पास भाई स्टॉर्म ब्रेकर है। और एमसीयू की कई Movies में उन्होंने खुद को स्ट्रॉन्गेस्ट अवेंजर भी कहा है। थॉर बहुत ही पावरफुल है और सिर्फ़ हेला और ओडिन ही थॉर को हरा सकते हैं। थॉर ने लिटरली एक पूरे स्टार के एनर्जी को भी एब्जॉर्ब किया था, या ऐसा कहूँ कि एक पूरे स्टार के एनर्जी के बीच में खड़ा था सिर्फ़ और सिर्फ़ स्टॉर्म ब्रेकर को बनाने के लिए, और जब चाहे खुद को पावर अप कर सकता है बिजली के मदद से। और इतना ही नहीं, कॉमिक्स में थॉर ने कैप्टन अमेरिका की शील्ड को बेंड कर दिया था और वापस से उसकी ओरिजिनल शेप में भी ला दिया था। तो क्या थॉर स्कारलेट विच को हरा सकता है? एक रेडिट यूज़र की माने तो। तो थॉर को भाई हज़ारों सालों के बैटल का एक्सपीरियंस है। थॉर एमसीयू का one of the strongest being है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि स्कारलेट विच की पावर्स थॉर के पावर्स से सुपीरियर है। स्कारलेट विच की पावर्स एब्सोल्यूट नहीं है, क्योंकि अगर स्कारलेट विच सच्ची रियलिटी को ऑल्टर कर सकती तो वो इल्यूमिनाटी को और भी जल्दी हरा देती। थॉर क्लोज रेंज कॉम्बैट में बहुत ही अच्छा है, जो कि स्कारलेट विच के one of the major weak points में से एक है। मार्वल और कैप्टन कार्टर ने क्लोज कॉम्बैट में स्कारलेट विच को अच्छी टक्कर दी थी, और ये भी इसीलिए क्योंकि वो बहुत ही क्लोज आ गए थे स्कारलेट विच के, इसीलिए ये पॉसिबल हो पाया। तो क्लोज कॉम्बैट स्कारलेट विच का बिगेस्ट वीक पॉइंट हो सकता है। और भाई थॉर के पास स्टॉर्म ब्रेकर भी है, और स्टॉर्म ब्रेकर भाई टफ से टफ दुश्मनों को हराने में थॉर की मदद कर सकता है। वहीं पे वांडा की बात करें तो वांडा के पास डार्क होल्ड है, लेकिन डार्क होल्ड वांडा का बिल्कुल भी नहीं है। थॉर का स्टॉर्म ब्रेकर वांडा के पावर्स के आर पार जा सकता है, या कह लो कि वांडा के पावर्स को सहन कर सकता है, जो कि थॉर को जीत दिला सकती है। और अगर फाइट एक न्यूट्रल ग्राउंड पे होगी, जिसका मतलब ये है कि उन दोनों के पास अपने खुद के पावर्स और वेपन्स हो गए, तो ये मोर लाइकली है कि थॉर इस बैटल को जीत जाएगा। तो I hope कि जिनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था उनको इस बैटल का जवाब मिल गया हो।
और I know कि वीडियो बहुत ही लेट डाली है मैंने तो उसके लिए सॉरी कि भाई मैं रोटेशनल शिफ्ट्स में काम करता हूँ तो इसकी वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पाया था। I hope आप सब समझोगे। आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ऐसे ही सिमिलर कॉन्टेंट्स और सुपर हीरो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।